Good morning dear students. Now we'll do Hindi work and in Hindi today we'll do page number 35. ये पता है आपको क्या है? रिक्त स्थान भरिए। रिक्त क्या होता है? खाली। ओके बेटा, जो मैम ने खाली खाली यहाँ पर जगह छोड़ी है ना, यहाँ पर आपको लिखना है। कुछ कुछ मैम ने यहाँ पर राइट कर दिए हैं और जो मैम ने राइट नहीं किए हैं वो आपको बोल बोल कर लिखने हैं, ठीक है? जैसे आप काउंटिंग करते हो ना, मैम लिख देती है वन और वन के बाद एक बॉक्स खाली छोड़ देती है जिसमें आप वन के बाद टू राइट कर देते हो, है ना? फिर थ्री मैम लिख देती है, फिर थ्री के बाद वन बॉक्स में फोर आप लिख देते हो। वैसे ही आज मैम ने हिंदी में आपको वर्क दिया है कि मैम ने कुछ लिखे हैं और कुछ आपको बोल बोल कर लिखने हैं, ठीक है? तो सबसे पहले आपको इसे पढ़ना है। क्या है ये? क। कोई भी बच्चा ना, अभी हम इसको इसकी पिक्चर के साथ रीड नहीं करेंगे, ओके? जैसे हम पहले बोलते थे ना, क से कबूतर, वो हमें कबूतर अब रीड नहीं करना है, ओके? हम सिर्फ इसका व्यंजन का नेम बोलेंगे, okay? So speak with ma'am. क। कोई भी बच्चा ना इसे कै नहीं बोलेगा, ओके? आप जो बड़ा माउथ ओपन करके बोलते हो ना बेटा, वो रॉन्ग प्रोनाउंसिएशन है। सो स्पीक क। एंड व्हाट कम्स आफ्टर क? ख। तो आपको ये नहीं लिखना है यहाँ पर, ओके? यहाँ पर क्या आएगा? क के बाद क्या आता है? ख। सो विल राइट हियर ख। बेटा देखो, आपके एग्जाम आ रहे हैं ना, तो एग्जाम में अगर आप सुंदर लिखोगे, सही बोलोगे, तभी आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे ना। अगर आप प्रोनाउंसिएशन रॉन्ग करोगे ना, तो फिर मैम आपके मार्क्स भी कट कर लेगी। जो बच्चे ऐसे बोलते हैं ना, कै, ख, गै, उनके मैम मार्क्स कट करेगी। आप ना उसको कै ए के साथ साउंड नहीं करनी है, ओके? क, ख, ग, और ग के बाद क्या आता है? घ। नीचे वाला कर्व स्मॉल बनाना है आपको, ठीक है? घ एंड घ आफ्टर अंग। अंग के बाद जो दूसरी लाइन स्टार्ट होती है वो च से होती है, ओके? सो सबसे पहले हम लिखेंगे च।
सुंदर सुंदर स्लो राइटिंग करनी है ओके च आफ्टर छ छ आफ्टर ज। देखो मैम आज किसी भी पिक्चर का नेम नहीं बोल रही, है ना? आपको भी बिना पिक्चर के इसे रीड करना है। ज देन झ। देखो दोनों में डिफरेंस है ना, ज और झ। ऐसे ही आपको अलग अलग साउंड निकालनी है दोनों के लिए, आप दोनों को ज नहीं बोल सकते। एंड झ आफ्टर इय इय। Then ट, ठ, राइट डाउन ठ। ड, ढ। अगर आपको ऐसा लगता है ना कि आपको सिर्फ पिक्चर से रीड करना आता है, तो आप एक काम करना, आप पिक्चर को सिर्फ मन में बोल लेना, ठीक है? जोर से नहीं बोलना। ढ और पिक्चर का नेम आपको बोलना है मन में, अण। नेक्स्ट त, थ, द, ध, न, प, फ। देखो मैम ने फ की फॉर्मेशन कैसे बनाई है। पहले मैम ने प लिखा है और फिर साइड की गोलाई बनाकर उसे फ बना दिया। ब, भ, म, य। य की गोलाई भी नीचे से छोटी होती है, इसे लाइन पे टच नहीं करना है, ओके। य, र, ल। ल की गोलाई लाइन से ऊपर होती है। व, श। श ग से गमला की डोट पर बनता है। राइट डाउन श।
श, षटकोण, श। स, ह। देखो बेटा, ह का ऊपर वाला कर्व आपको स्लिम बनाना है, पतला बनाना है, ठीक है? और कर्व जो है वो स्मॉल बनाना है, इस कर्व को बिग नहीं करना, ओके? देन कम बैक, यहाँ तक पूरा बैक आना है। अब यहाँ से गोलाई और नीचे से स्लांटिंग लाइन, ह। देन क्ष, अक्ष, अक्ष आफ्टर त्र, यहाँ से कर्व और नीचे से स्लांटिंग और दोनों इक्वल, ओके, त्र। एंड लास्ट ज्ञ, जैसे जहाज की तरह इसे बनाना है, सिर्फ इसे ऊपर टच नहीं करना है, ठीक है? यहीं से इसे राउंड करके बाहर निकाल देंगे, ज्ञ। तो बेटा आप सबको ऐसा ब्यूटीफुल वर्क करना है और मैम को फोटो सेंड करनी है, ठीक है? और आज आप मुझे हिंदी सभी व्यंजनों को रीड करते हुए बिना पिक्चर के, ठीक है, करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के साथ एक वीडियो ज़रूर भेजेंगे, हर बच्चा मुझे भेजेगा, ओके।